दिल्ली में एक कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांदी के पास विवाद पहुच चुका है जो हर्याना कॉंग्रेस में साफ तोर पर देखा जा रहा है अशोक तवर और जैतीरत धैया का ये विवाद कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांदी के पास तक पहुच चुका है यानि कि जिस तरीके से ये खेमा बटा हुआ नजर आ रहा है अब वो श्कायत राहुल गांडी तक पहुँच चुकी है और जेतीरत धईया ने राहुल गांडी को ये श्कायत अशोक तवर को लेकर भेजी है और शिकायत में लिखा है कि अशोक तवर ने उन्हें एक बैठप के दौरान अपमानित किया था शिकायद में अशोकतवर पर कारवाई की मांग भी की गई है तवर पर अपमानित करने का आरोप लगाया है जेती रधिया ने और ये विवाद अब राहुल गांदी तक पहुँच गया है और जेती रधिया ने राहुल गांदी को ये शिकायद भेजा है जिसमें उन्होंने कहा है कि मुझे अपमानित किया गया शोकतवर की तरफ से और उन पर कारवाई उच्छित की जानी चाहिए और जिस तरीके से करारी हार राज्य में हुई है लगातार कॉंग्रेस बट्टी हुई वा नजरा रही है चार जून को कॉंग्रेस की मंतन बैठंग में तवर और जैती रधिया के पीच विवाद देखने को मिला था तो करारी हार के बाद जहां ये वक्त मंतन का था कॉंग्रेस के लिए उस दौर में अब हर्याना कॉंग्रेस आपसस में ही लड़ रही है और ये लड़ाई अब दिल्ली तक पहुँच गई है यानि की राहुल गांधी तक पहुँच गई है राहुल गांधी को शिकायत जैती रधिया ने दी है कि भई मुझे अपमानित किया गया अशोकतवर की ओर से और अब उन पर कारवाई की जानी चाहिए और लगातार इस तरीके का विवाद हर्याना कॉंग्रेस की तरफ से देखने को मिल रहा है अब इंतजार है कि शिकायत तो राहुल गांधी तक पहुच गई अब आगे उनका स्टेप क्या होगा क्योंकि अब इसी साल कुछ महीने बाद राज्य में विधान सभाद शुनाव भी होने हैं इसे में तैयारी ना करकर आज कॉंग्रेस का खेमा आपस में ही लडाई कर रहा है तो अश्योक तवर के खिलाब जैती रदिया ने की है ये शिकायत और राउल गांधी तक पहुचा दी है बड़े सवाल हर्याना विधान सभा चुनाव होने हैं उनमें तैयारी ना करकर ये नेता आपस में ही लड़ रहे हैं एक भी सीट लोगसभा चुनाव में इनके तरफ नहीं आई अब जब मन्थन का दौर है लगातार ये भी देखा जा रहा है कि जब तवर बैठके बुलाते हैं तो उसमें बड़े नेता शामिल नहीं होते हैं ये भी एक बड़ा विवाद है और ऐसे में जब राजमे विधान सभाद हाल ही में होने हैं इस तरीके कि ये मामले सामने आना क्या कारे करता हूँ का जोश ठंडा नहीं करता क्या पार्टी को यहां पर मजबूत सिती से हटा कर एक कमजोर सिती में नहीं रखता और इसका फाइदा कहीं न कहीं बीजेपी उठाने की कोशिश जरूर करेगी तो कॉंग्रस अद्यक्ष राहूल गांदी के पास तक हर्याना कॉंग्रस को विवाद पहुच चुका है करारी हार के बाद मंथन ना होकर अब हर्याना कॉंग्रस में विवाद देखने को मिल रहा है वरिशनेता हर्याना कॉंग्रिस के जैतीरत धहिया ने शिकायत की है प्रदेश अद्यक्ष शोकतवर के खिलाफ कि भई इन्होंने अपमानित करने की कोशिश की इंचे खिलाफ उचितकारवाई की जानी चाहिए अब इंतजार राहूल गांधी की प्रतिक्रिया का है कि क्या उनकी प्रतिक्रिया इस पर आती है इस तरीके का विवाद आ रहा है सामने बीजेपी जरूर फाइदा उठाने की कोशिश करेगी यहाँ पर निश्यत तोर पर डीजेपी का ही फाइदा है इसमें और सारा का सारा नुपसान किसी भी सूरत में अगर है तो वो कॉंग्रेस का है क्योंकि राहुल गांदी क्या पतिक रिया देंगे ये डिपेंड करेगा और राहुल गांदी को अगर अशुरुक तवर को हटाना होता तो इससे पहले भी कैई वार हुड़ा ग्रूप के कैई विधायकों ने लामबध होकर प्रयास किये हैं और करीब 6 साल उन्हें पूरे हरियारा कॉंग्रेस पर देश रद्यक्ष बने हो चुके हैं तो सवाल यह नहीं है कि उन्हें हटाया जाएगा है नहीं जाएगा बात यह है कि जो राड थोरी सी जो कम दिखती थी इससे पहले लोगसवा चुनावों में क्योंकि आपको भी आद होगा कि जब चर्चा हमारी होती थी कॉड़िनेशन कमेटी बना दी गई थी तो ओर आल जो लोगसवा चुनावों में कॉड़िनेशन कमेटी ने सभी बड़े चैरों को चुनाव टिकेट दे के उतारते हुए अपने अपने चितर में सीमित कर दिया था लेकिन यहां विदान्सवा चुनाव में बात सबस्ते बढ़ी हो जाती है कि चियम पत्का उमीदवार कौन होगा उसको लेकर अगर किस तरह की क्लेटी नहीं होगी कॉंग्रेस में और प्रदेश अद्यक्ष बाकी निताओं के साथ अगर साथ जाट बनाके नहीं चलेंगे तो सारा का सारा नुक्सान कॉंग्रेस को जिलना पड़ेगा और नंबर दो पर रहने वाली नौ लोग सबाचीटों पर कॉंग्रेस विदान सवा में किस तरह की फाइट लड़ पाएगी सब्सक्ता इस पर सवाल खड़ा होता है लेकिन ऐसे में ये जानना भी जरूरी है जैतीर दहिया भी बहुत वरिशनिता माने जाते हैं हर्याना अगर वो आरोप लगा रहे हैं अशोख तवर का इस आरोप पर अभी तक प्रतिक्रिया उनकी आई है। जिट किया जा रहा था अशोग तवर को तो अशोग तवर के भूंसे यहां तक निकल गया था या कह सकते हैं कि उन्हें यहां तक कह दिया था कि अगर मुझे खत्म ही करना है तो मुझे गोली उमार दो उसके बाद कोई एक्षन गुलाम नभी अजाद यानिकी हारियाना कॉंग्रेस परभारी की तरफ से हुआ नहीं अब राउल गांदी के दरवार तक यह लड़ाई पहुँच चुकी है सपना इस सब के बीच में एक बात ज्यान रखने वाली यह जरूर है कि 9 जून को यानिकी कल रविवार को उपेंदर सिंग खुड़ा ने अपने समर्थकों की बहुत बड़ी बैटक दिल्ली आवास पर बुलाई है जिसमें मौझूदा कॉंग्रेस विदायक हरियाना के पूर विदायक पूर सांसद या जो भी हुड़ा ग्रूप में आस्ता रखते हैं तमाम लोगों को साथ बिटाकर बड़ा एक्शन क्या लेना है इस पर चर्चा की जाएगी और यह लगातार दवाब अशोग तबर को समाकाने को लेकर बनाया जा रहा है जी शुक्रिया विनोद लांबात अमाम जानकारी के लिए तो हार की समीक्षा करनी चाहिए थी लेकिन अंदर खाने राजनीती बाहर की राजनीती पर हावी होती नज़र आए